नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SHIPRA CLASSES में। एज you all know तो we are launching our GT batch, general test का बैच हम लॉन्च कर रहे हैं। बाकी सब आपको पता ही है कि जीटी का कैसे क्या सिलेबस है, कैसे आपको अचीव करना है टारगेट अपना 250 आउट ऑफ 250 का। एज you all know 60 questions आएंगे, एग्जाम पैटर्न आपका रहेगा, 60 क्वेश्चंस आपके रहने वाले हैं। 60 में से आपको ये पता है 50 क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने हैं, तो 5 नंबर का एक क्वेश्चन रहने वाला है आपको। अगर राइट आंसर देते हैं तो 5 मार्क्स रहेंगे, तो 5 इंटू 50 आपके 250 मार्क्स का प्रॉपर एक पेपर होने वाला है जीटी का। नेगेटिव मार्किंग रहेगी, यस, इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, माइनस वन डिडक्ट हो जाएगा अगर आप गलत कॉलम फिल कर देते हैं तो, ठीक है। तो एग्जाम में क्या रहेगा आपका, मल्टीपल टाइप क्वेश्चंस रहने वाले हैं, एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन रहेगा, तो आपके लिए ईजी हो जाता है अटेम्प्ट करना, ठीक है। Next strategy to get 250 out of 250। काफ़ी बच्चे क्वेश्चंस पूछते हैं, is it possible? Yes it is possible. अब स्ट्रेटेजी बनाए कैसे, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, यूट्यूब पे सर्च करते हैं कि स्ट्रेटेजी मिल जाए हमें कहीं किसी यूट्यूब चैनल से। तो देखो बेटा, मैं डायरेक्ट फ्रैंकली बता रहा हूँ आपको, ऐसी कोई स्ट्रेटेजी नहीं है। क्यों नहीं है बताता हूँ अभी। किसी बच्चे का क्वांट स्ट्रॉन्ग होगा, किसी बच्चे का रीजनिंग स्ट्रॉन्ग होगा, किसी का जीके स्ट्रॉन्ग होगा। अब उस स्ट्रेटेजी बनाने वाले को तो नहीं पता है ना कि आपका क्या स्ट्रॉन्ग पार्ट है। हम फोकस करेंगे जो आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट है उसको करेंगे बार बार रिवीजन, राइट। जो वीक पार्ट होगा, जो भी, फॉर एग्जाम्पल आर्ट्स वालों के लिए जीके इजी लगता होगा, क्वांट वालों को जो साइंस बैकग्राउंड के उनके लिए क्वांट इजी होगा, रीजनिंग बेसिकली नॉर्मली आती है। तो अगर आपको प्रॉपर वे में पता होगा कि आपका वीक पिलर कौन सा है और स्ट्रॉन्ग पिलर कौन सा है, तो you can focus on weak pillar, और जो आपका स्ट्रॉन्ग पिलर है उसका मल्टीपल टाइम रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। This is the best strategy, क्योंकि स्ट्रेटजी आप ही फॉलो कर सकते हैं। अब हर एक की स्ट्रेटजी हमें थोड़ी ना पता होगी, हर एक की स्ट्रेटजी उन यूट्यूब वालों को थोड़ी ना पता होगी। आपको पता है कि आपका वीक पिलर क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग पिलर क्या है, उस बेसिस पे आपको काम करना है। अब एनटीए ने क्या कर दिया, 1/3 ये, 1/3 ये, 1/3 ये, बराबर कर दिया है। टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं कि जीके वाले, आर्ट्स वाले कभी बोले कि सर हमारा वीक पिलर तो ये है, तो बेटा तुमको ये मिल रहा है। अब साइंस वाले बोलेंगे सर हमारा पिलर ये वीक है, तो उनको ये मिल रहा है। बट फोकस क्या करना है, जिनका जो वीक पिलर है उस पर फोकस करना है और जो स्ट्रॉन्ग पिलर उस पर मैक्सिमम टाइम रिवीजन करना है, राइट। तो 60 क्वेश्चन आने वाले हैं, 60 में से लेने तो 50 क्वेश्चन ही हैं, मतलब 50 क्वेश्चन ही तो अटैम्प्ट करने हैं। तो मेरा ये मानना है अगर आप जीके में 15 क्वेश्चन इजीली अटैम्प्ट कर ले और 35 क्वेश्चन इन दोनों के मिला के कर रहे हो तो आपके 50 क्वेश्चन इजीली आ सकते हैं। तो यस इट इज पॉसिबल, आप 250 आउट ऑफ 250 ले सकते हैं। Now what next, I will be dealing with your GK GK वाला, ठीक है, general knowledge का जितनी भी आपका प्रॉपर वे में डील करेंगे, सारी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और कैसे इन सब्जेक्ट को आपको डील करना है वो डील करेंगे। अब हिस्ट्री अपने आप में बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, ancient, medieval, modern, art and culture, काफ़ी सब्जेक्ट्स हैं इसके अंदर ही। अब सेम साइंस में भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो भी आ सकता है, बट हमें अगर ये पता है हिस्ट्री में आर्ट एंड कल्चर से मुझे पूछे जाएंगे डांसेज, फोक डांसेज, फेस्टिवल्स, तो मुझे ये पता चल गया कि मुझे आर्ट्स में से ये, आर्ट एंड कल्चर में से ये करना है। एंशिएंट में पूछ लेंगे आपसे अशोकन पिलर के बारे में पूछ लेंगे, अशोकन इंस्क्रिप्शंस के बारे में पूछ लेंगे।
देन मॉडर्न हिस्ट्री में आपसे पूछ लेंगे गांधी जी कब आए थे, गांधी जी ने कौन कौन से मूवमेंट स्टार्ट किए, क्या क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर रहा, तो ये सारी चीज़ रहेंगे आपके हिस्ट्री से। देन आपका आ जाता है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में बॉर्डर कंट्रीज पूछ लेंगे, अर्थ रिवॉल्व कर रही है, दिन बन रहे हैं, रात बन रही है, तारे आ रहे हैं, चांद दिख रहा है, तो ये सारी चीज़ें आपकी होगी ज्योग्राफी। तो क्वेश्चंस क्या आएंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। साइंस में वही फिजिक्स रिलेटेड रहेंगे, इंस्ट्रूमेंट रिलेटेड रहेगा, एसआई यूनिट्स के बारे में पूछ लेंगे, ठीक है। केमिस्ट्री में एसिड बेस्ड टाइप के क्वेश्चंस हो गए, बायो में आपके वही विटामिन टाइप के क्वेश्चंस हो गए। पॉलिटी में, पॉलिटी में क्या रहेगा आपको ही पता है, प्रेसिडेंट के बारे में पूछ लिया, लास्ट ईयर क्वेश्चंस पूछ लिया कि प्राइम मिनिस्टर्स के आपका टेन्योर दे दिया, इस टाइम पे कौन से टेन्योर पे थे, पीवी नरसिम्हा राव के बारे में पूछ लिया, आपके अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में पूछ लिया, लाल बहादुर शास्त्री जी का टेन्योर पूछ लिया, तो पीएम के बारे में पूछ लिया। प्रेसिडेंट के इलेक्शंस कैसे होते हैं ये हो सकता है। अब प्रेसिडेंट, अब आपके पीएम के इलेक्शन भी चल रहे हैं, एमपीज के इलेक्शन चल रहे हैं, उस पर क्वेश्चन आ सकता है। करंट प्लस आपका पॉलिटी हो गया ये। देन जीके में किस टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं, जीके में हो जाएगा आपका फर्स्ट कौन था, फॉर एग्जांपल आपका फर्स्ट सीएम कौन था, फर्स्ट आपका वुमेन सीएम, फर्स्ट आपका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने, ठीक है। बुक्स के बारे में पूछ लेंगे, इंपॉर्टेंट बुक्स जो हैं उनके बारे में क्वेश्चंस पूछ लिया जाएगा। फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे, इस टाइप के क्वेश्चंस हो गए। तो these are GK type questions, ठीक है। बेसिकली वो होते हैं, हिस्ट्री का पार्ट भी हो जाता है काफी, बट जीके टाइप क्वेश्चंस हो जाते हैं वो, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चंस सारे लगभग रहेंगे आपके वन लाइनर क्वेश्चंस, तो घबराने की जरूरत है नहीं। अब करना क्या है, फोकस ये करना है हमें मैक्सिमम। मैं आपको ट्रिक्स भी कराऊंगा, निमोनिक्स भी कराऊंगा, स्टोरी प्रॉपर वे में भी कराएंगे, ताकि आपको जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करें तो स्टोरी लाइन अगर आपको पता होगी तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले तो क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे। वन लाइनर क्वेश्चंस वाले ट्रिक्स होंगी, ट्रिक्स से आप क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे। तो अब आप खुद ही बताइए, is it possible to get 250 out of 250? Yes it is possible. तो मैं आपका पूरा ये जीके का पार्ट कराऊंगा, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत है नहीं। अब आप स्टे फोकस्ड, और 30 दिन की स्ट्रेटेजी लेके आए हैं प्रॉपर वे में। 30 दिन में आपका पूरा सिलेबस कराया जाएगा जीटी का, आपको रिवीजन खुद करना पड़ेगा। देखो महाभारत तो सबने देखी है, अब सबसे बेस्ट शिष्य कौन था, स्टूडेंट कौन था द्रोणाचार्य का, कौन था? सारे ले रहे थे ना, कोचिंग ही तो ले रहे थे, बाण चलाने की, तलवार चलाने की। कौन था बेस्ट स्टूडेंट? अर्जुन। क्यों था? क्योंकि उसका फोकस क्या था कि मुझे निशाना पता है, है ना। तो आपका निशाना क्या है? 250 आउट ऑफ 250 लेके आना। डायरेक्शन देने के लिए हम बैठे हैं, आपके गुरु द्रोण हम हैं, हम आपसे अंगूठा नहीं लेंगे, डोंट वरी, ठीक है। तो आपको फोकस क्या करना है, मैक्सिमम मार्क्स लेके आने हैं। डायरेक्शन हम देंगे, जाना आपको पड़ेगा। अब ओएमआर शीट भरने मैं तो जाऊंगा नहीं आपके साथ में, ओएमआर शीट आपको ही भर फिल करनी है, ठीक है। तो फोकस रहना है, ध्यान से करना है। 30 दिन की प्रॉपर स्ट्रेटेजी रहेगी, ध्यान से आपको जो सब्जेक्ट आपका वीक है उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, और जो आपका स्ट्रॉन्ग है उसका मल्टीपल टाइम रिवीजन करते रहिए, ठीक है। तो इस तरीके से करेंगे। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, काफ़ी बच्चे ये भी पूछ लेते हैं सर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दो तो मेरा बेड़ा पार हो जाएगा। बेड़ा पार बेटा ऐसे नहीं होता है, बेड़ा पार आपकी तैयारी करने से ही होगा, बेड़ा पार प्रॉपर क्लास लगाने से ही होगा। कैसे होगा? अब मैं कह दूं डांसेज आ जाए, डांस फॉर्म आ गए, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स आ जाए, नेशनल मूवमेंट्स के बारे में पूछ लेंगे, पॉलिटी में प्रेसिडेंट हो गया आपका, और क्या पूछ लेंगे, पीएम का टेन्योर, पार्लियामेंट, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पूछ लेंगे, फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल्स पूछ लेंगे, मैच द फॉलोइंग्स में कुछ कुछ पूछ लेंगे, तो कुछ भी आ सकता है ना, जीके है, कुछ भी आ सकता है। बट अगर बेसिक नॉलेज होगी तो ये क्वेश्चंस बहुत ईजी लगेंगे आपको। देन बेसिक साइंस में वही फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो मैंने बता ही दिया था आपको। देन आपका आता है जीके, जीके में फर्स्ट वुमेन सीएम क्वेश्चन आया हुआ था, फर्स्ट चीफ मिनिस्टर चीफ जस्टिस ये भी क्वेश्चन आया हुआ था, इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में ये भी क्वेश्चन आए हुए थे, फेस्टिवल के बारे में आए हुए थे, डांस फॉर्म हो गए। देन करंट आ सकता है, बेसिक करंट आएगा, ज़्यादा इतना टफ करंट नहीं आएगा, क्योंकि करंट एक प्रॉपर वे में एक सब्जेक्ट हो जाता है। सिक्स मंथ का करंट करने बैठोगे तो आपको पंद्रह दिन लग जाएंगे, बट बेसिक करंट नॉलेज होनी चाहिए ना, बेसिक नॉलेज रहेगी तो आप इजीली कर लोगे, ठीक है। तो what next, how to approach GT, GT को अप्रोच कैसे किया जाए। तीस दिन की प्लानिंग रहेगी, थर्टी डे स्ट्रेटेजी सीरीज करे स्टार्ट करेंगे, थर्टी डे सीरीज रहेगी, उसमें प्रॉपर वे में आपका पूरा जीटी का सिलेबस कराया जाएगा। Quant, aptitude and reasoning part करेंगे प्रहलाद सर, प्रॉपर वे में आपको हर चीज़ डाउट सेशन भी रहेंगे, समझाया जाएगा। जीके मैं डील कराऊंगा, टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर करेंगे अपना ड्रीम कॉलेज। आज अपना लिख लीजिए कि आपका ड्रीम कॉलेज क्या है और आप जीटी में 250 आउट ऑफ 250 लेके रहेंगे। डायरेक्शन, बेस्ट स्टूडेंट बनना है, अर्जुन बनना है आपको, गुरु द्रोण आपके लिए बहुत बैठे हैं, यूट्यूब पे भी बैठे हैं, हम भी बैठे हैं, बट डायरेक्शन अगर आपको मिल गई ना कि कहाँ अचीव करना है, मछली को ही मान मारना निशाना, मछली की आंख का निशाना होना चाहिए, कॉलेज मेरा यही रहेगा, ड्रीम कॉलेज मेरा यही है और इसको मैं अचीव करके रहूंगा, ठीक है। अब तीस दिन में आपका भविष्य डिसाइड डिसाइड हो जाएगा। क्यों? ट्वेल्थ तक तो आपने जितनी मौज लेनी थी ले ली, कॉलेज ही डिसाइड करेगा आपका फर्दर फ्यूचर, फ्यूचर क्या होने वाला है आपको, तो फ्यूचर पे काम कीजिए। तीस दिन में आपका डिसाइड होने वाला है आपका फ्यूचर, तो फ्यूचर के लिए आपको क्या करना है, तीस दिन की स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, ठीक है। देन आपकी हर टॉपिक कवर किया जाएगा। जैसे ही आपका फॉर एग्जाम्पल ज्योग्राफी कवर हुआ, ज्योग्राफी के बाद क्वेश्चंस कराएंगे, प्रॉपर वे में क्वेश्चंस डील होगा। पॉलिटी हो गया, पॉलिटी के क्वेश्चंस करा देंगे, हिस्ट्री, हिस्ट्री के क्वेश्चन, सारे वन लाइनर एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, ठीक है। क्या करना है, तैयारी करनी है बस। नेक्स्ट निमोनिक्स कराऊंगा, ट्रिक्स कराएंगे, प्रहलाद सर भी आपको निमोनिक्स कराएंगे, ट्रिक्स कराएंगे, सारी चीज़ होंगी ना, ताकि आपके within one minute, within thirty second आपका क्वेश्चन भी सोल्व हो जाए और आपका जीके भी हो जाए। ऐसे बच्चे बनो ना कि साठ मिनट की बजाय पचास मिनट के पूरा पेपर करके बैठ गए हो, अब बस चेक कर रहे हो कि क्या चल रहा है, ठीक है, ऐसा होना चाहिए। Next doubt session, doubt session भी रखे जाएंगे, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लाइव डाउट सेशन रहेंगे, पर्सनल प्रॉब्लम भी डील कर लेंगे। बस फोकस क्या करना है, डायरेक्शन। डायरेक्शन अगर आपको मिल गई तो मैं श्योर हूँ ड्रीम कॉलेज आपको मिल जाएगा। ड्रीम कॉलेज पर फोकस कीजिए, लिख लीजिए आज आपका ड्रीम कॉलेज क्या है और हम आपके साथ हैं, we will deal with you. GT का एग्जाम आपका 250 आउट ऑफ 250 टारगेट लेके चलेंगे। Thank you and have a nice day. Like, share and subscribe. Subscribe कर लीजिए, बेल अंकल बेल आइकन को बजा लीजिए, तभी आपकी दिमाग की घंटी बजेगी। Thank you and have a nice day.